हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल Israfil study में। आज हम कक्षा 10 गणित में इस क्वेश्चन को बेहतरीन तरीका से हल करना सीखेंगे। तो यहाँ क्वेश्चन है, यदि अल्फा कमा बीटा बहुपद पी एक्स बराबर दो एक्स स्क्वायर माइनस ग्यारह एक्स प्लस पंद्रह के शून्यक है तो एक बट्टा अल्फा प्लस एक बट्टा बीटा का मान ज्ञात करें। यानी यहाँ हमें द्विघात बहुपद दिया है जिसका दो शून्यक है अल्फा और बीटा, तो हमें एक बट्टा अल्फा प्लस एक बट्टा बीटा का मान निकालना है। तो देखिए हल, यहाँ हमें बहुपद पी एक्स बराबर दिया है दो एक्स स्क्वायर माइनस ग्यारह एक्स प्लस पंद्रह, ठीक है। तो ये जो है द्विघात बहुपद है, तो हमें मान निकालना है एक बट्टा अल्फा प्लस एक बट्टा बीटा का। तो यहाँ हम सबसे पहले इस द्विघात बहुपद में से ए, बी और सी का मान निकालेंगे। तो लिख लेते हैं, लिखेंगे यहाँ ए बराबर, तो इस द्विघात बहुपद में एक्स स्क्वायर का गुणांक ए का मान होता है, तो यहाँ दो है एक्स स्क्वायर का गुणांक, इसीलिए ए बराबर होगा दो, ठीक है। फिर नेक्स्ट बी, तो बी का मान दोस्तों होता है एक्स का गुणांक, तो यहाँ एक्स का गुणांक है माइनस ग्यारह, सिर्फ ग्यारह नहीं है माइनस ग्यारह, तो लिखेंगे बी बराबर माइनस ग्यारह, ठीक है। फिर नेक्स्ट सी का मान, तो यहाँ जो अचर पद है पंद्रह, ये है सी का मान, ठीक है। तो हमने इस द्विघात बहुपद में से ए, बी और सी का मान निकाल लिया। अब हम एक बट्टा अल्फा प्लस एक बट्टा बीटा का मान निकालेंगे। तो यहाँ लिखेंगे इसीलिए एक बट्टा अल्फा प्लस एक बट्टा बीटा बराबर, यहाँ ध्यान दीजिएगा एक बट्टा अल्फा प्लस एक बट्टा बीटा, ये जो है भिन्न की जोड़ की तरह है, ये दोनों अंश बट्टा हर के रूप में है। तो हम यहाँ भिन्न का जोड़ बनाएंगे। तो इसके लिए हम क्या करते हैं कि हर का एलसीएम लेते हैं। तो हर में यहाँ अल्फा और बीटा है, तो इसका एलसीएम क्या आएगा, यहाँ से यहाँ इसका एलसीएम आएगा लस अल्फा गुने बीटा, ठीक है। अब हम क्रॉस में गुना करेंगे, अल्फा से एक में गुना करेंगे अल्फा होगा, फिर यहाँ प्लस है तो प्लस, बीटा को एक से गुना करेंगे तो बीटा होगा, यानी एक बट्टा अल्फा प्लस एक बट्टा बीटा को हल करने पर ये होगा अल्फा प्लस बीटा बट्टा अल्फा गुने बीटा। अब यहाँ ध्यान दीजिए, यहाँ है अल्फा प्लस बीटा और नीचे में है अल्फा गुने बीटा। तो द्विघात बहुपद में अल्फा प्लस बीटा होता है शून्यांकों का योग और अल्फा गुने बीटा होता है शून्यांकों का गुणनफल। तो यहाँ अब हम इस द्विघात बहुपद में से शून्यांकों का योग और नीचे में शून्यांकों का गुणनफल का मान रखेंगे तो एक बट्टा अल्फा प्लस एक बट्टा बीटा का मान निकल कर आ जाएगा। तो हम फार्मूला का प्रयोग करेंगे, यानी यहाँ अल्फा प्लस बीटा है, इसका मतलब होता है शून्यांकों का योग। हम यहाँ लिख लेते हैं कि अल्फा प्लस बीटा का मतलब होता है शून्यांकों का योग, ठीक, और अल्फा गुने बीटा होता है शून्यांकों का गुणनफल। तो हम इसी कॉन्सेप्ट का प्रयोग कर कर इसे हल करेंगे। तो यहाँ अल्फा प्लस बीटा है, तो अल्फा प्लस बीटा का मान निकालने के लिए हम एक फार्मूला का प्रयोग करते हैं। तो अल्फा प्लस बीटा का फार्मूला होता है माइनस बी बट्टा ए, ठीक है, और बट्टा में यहाँ है अल्फा गुने बीटा यानी शून्यांकों का गुणनफल। तो अल्फा गुने बीटा का भी फार्मूला होता है द्विघात बहुपद में, जो होता है सी बट्टा ए, ठीक है।
हमने अल्फ़ा प्लस बीटा और अल्फ़ा गुने बीटा का फार्मूला लगा दिया। तो यहाँ देखिए माइनस बी बट्टा ए और बट्टा में सी बट्टा ए है, तो यहाँ जो ये ए है ये दोनों गुन्ना और भाग में कट जाएगा। तो यहाँ क्या बाकी होगा, ऊपर में बाकी होगा माइनस बी और नीचे में सी। ठीक है, ए से ए कट गया, ऊपर में माइनस बी और नीचे में सी बाकी रह गया। अब हम दोस्तों यहाँ जो हमने मान निकाला है इसका प्रयोग करेंगे। तो यहाँ माइनस बी बट्टा सी है तो लिखेंगे माइनस और बी के जगह मान है माइनस ग्यारह, तो हम इसे ब्रैकेट लगाकर लिखेंगे माइनस ग्यारह, क्योंकि अगाड़ी में माइनस है और ये भी माइनस में है, इसीलिए हम कोष्टक लगा देंगे। फिर बट्टा में सी है तो सी का मान है पंद्रह, तो लिखेंगे यहाँ पंद्रह। तो इसे हल करेंगे, ये क्या होगा, माइनस माइनस गुना करेंगे प्लस ग्यारह, ठीक है, और बट्टा में पंद्रह, तो एक बट्टा अल्फा प्लस एक बट्टा बीटा का मान होगा ग्यारह बट्टा पंद्रह। तो ये है इसका आंसर। ठीक है, यहाँ ध्यान दीजिए, यहाँ ऊपर और नीचे एक कैसे कटा, तो देखिए हम इसे थोड़ा और हल कर लेते हैं। यहाँ माइनस बी बट्टा ए है, ठीक है, और नीचे में सी बट्टा ए है, तो यहाँ जो ये सी बट्टा ए है माइनस बी बट्टा ए को भाग दे रहा है। तो जब हम इसे गुना के रूप में बदलते हैं तो क्या होगा कि ए ऊपर और सी नीचे चला जाएगा। भिन्न का भाग हम इसी प्रकार बनाते हैं। सी बट्टा ए भाग के रूप में था, इसे हमने गुना के रूप में बदल दिया तो भिन्न हमारा पलट जाएगा, ए ऊपर और सी नीचे चला गया। तो यहाँ से ए और ए कट गया, तो यहाँ बाकी हो गया माइनस बी और बट्टा में सी। ठीक है, तो इस प्रकार हम इस क्वेश्चन को हल करेंगे बेहतरीन तरीका से। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो समझ आई होगी। यदि आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक करके एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए।